हेलो फ्रेंड्स तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class eleventh biology chapter fourth. इसी प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको सारे फाइलम बता दी है। आज इस वीडियो में हम फाइलम देखने वाले हैं मॉलस्का। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके प्रीवियस वीडियो चेक कर लें, उससे आपको पता चल जाएगा कौन कौन से फाइलम मैंने आपको करा दिए है। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं फाइलम मॉलस्का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपके फाइलम जो मॉलस्का है, इसमें हम पहले जान लेते हैं मॉलस्का का मीनिंग होता क्या है। मॉलस्का का जो मीनिंग होता है उसका मतलब होता है मॉलस्कम, मतलब सॉफ्ट या कोमल। मॉलस्का शब्द का अर्थ है कोमल शरीर वाला, मतलब इस संघ में कोमल शरीर वाले जंतु पाए जाते हैं। इस संघ के सदस्यों का शरीर कैसा होता है? कोमल होता है और खंड विहीन होता है, मतलब खंड में डिवाइडेड नहीं होता। इनका शरीर लिफाफे नुमा होता है, मेंटर से घिरा होता है, जो भारी कवच का स्राव करता है। यह जंतु जगत का दूसरा सबसे बड़ा संघ है, आपको याद रखना है। अब देखते हैं प्रमुख लक्षण क्या है। इस संघ के अधिकतर जंतु कैसे होते हैं? एक्वेटिक होते हैं, समुद्र में पाए जाते हैं, कुछ स्वच्छ जल में, कुछ भूमि पर या चट्टानों से चिपके हुए भी पाए जाते हैं। शरीर कैसा होता है? कोमल और गिलगिला होता है। इस संघ के जंतुओं में कैल्शियम कार्बोनेट का बना खोल या कवच होता है। शरीर कैसा होता है? द्विपार्श्वीय होता है। चलन के लिए मांसपाद होते हैं। पाचन, परिसंचरण, उत्सर्जन, तंत्रिका तंत्र विकसित होता है। जनन लैंगिक होता है, इसमें सेक्सुअल होता है। अब हम देखते हैं जो फाइलम मोलस्का होते हैं, इसके जंतु, इसमें कौन कौन से प्रकार के जंतु पाए जाते हैं। इसमें घोंगा पाया जाता है, जिसे हम, जिसका दूसरा नाम होता है सेब घोंगा, मतलब एप्पल स्नेल, और इसका एक नाम होता है पाइला। पाइला आपने नाम सुना होगा, उसे घोंगा ही कहते हैं। सेकंड एग्जाम्पल आता है सीपी, एंड थर्ड आता है आपका ऑक्टोपस, ओके। फिर आता है आपका सीपिया, जिसको हम कटल फिश भी कहते हैं, एंड ऑक्टोपस को हम क्या कहते हैं? डेविल फिश कहते हैं। फर्स्ट हम देखें सीपी के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। यूनियो, जिसको हम कहते हैं यूनियो, इंग्लिश में नाम होता है इसका, ओके। वर्गीकरण सबसे पहले लिखे गए हम इसका क्लासिफिकेशन, जगत एनिमेलिया संघ, मॉलस्का वर्ग, बाइवॉल्विया वंश, लैमेलिडेंस। तो आपका क्लासिफिकेशन होने के बाद इसकी हम कुछ फीचर्स देखते हैं। यह कहाँ पाया जाता है? तालाबों, झीलों, नदियों के किनारे पाई जाती है। इसका शरीर एक खोल में बंद रहता है। खोल कैसे होता है? मोटा होता है और कठोर होता है तथा दो कपाटों का बना होता है। दोनों कपाट एक कब्जा संधि द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं। प्रत्येक कपाट के पृष्ठ भाग में एक फूला हुआ छेद होता है, जिसे हम क्या कहते हैं? ओम्बो। आप इसके स्ट्रक्चर देखोगे, देखिए इसमें जो फूला हुआ भाग है इसको क्या कहते हैं? ओम्बो। ये आपके इसमें कपाट होते हैं। खोल के समान मेंटर में भी दो पल्ले होते हैं जो शरीर को पूरी तरह बंद किए रखते हैं। शरीर व मेंटर के बीच की गुहा मेंटर गुहा कहलाती है, जिसमें शोषण के लिए एक जोड़ी क्या होती है? क्लोम होते हैं, ठीक है। ये आपकी सीपी की स्ट्रक्चर होती है, जिसे आप यूनियो कहते हो। सेकंड एग्जाम्पल जो आता है आपको मैंने बताया था स्नेल, ठीक है, एप्पल स्नेल कहते हैं इसे, पाइला भी कहते हैं हम, एप्पल स्नेल भी कहते हैं। यह मीठे जल में पाया जाता है और इसका शरीर बाहरी खोल से ढका रहता है जो कुंडलित होता है। अभी मैं आपको स्ट्रक्चर दिखाऊंगी कैसा होता है। बाहरी कंकाल का मुख एक ढक्कन से बंद रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं? अपरकुलम कहते हैं। इसका आकार सेब जैसा होता है, इसलिए हम इसे एप्पल स्नेल कहते हैं।
ऊपर की ओर कवच का शीर्ष होता है। अपर कुरम खुलने पर मांसल पाद बाहर निकलते हैं और गति में सहायता करते हैं। किसी आघात पर पादों का और फिर अंदर कर लेता है, अपने पैरों को अंदर कर लेता है, ठीक है? और ढक्कन या अपर बंद हो जाता है। ये आपकी क्या है? ये आपकी किसकी स्ट्रक्चर है? स्नेल की। ये आपको देखे हो कि आप एप्पल जैसी है, इसलिए इसको एप्पल स्नेल कहते हैं। मैंने आपको बताया था अपर कुरम होता है इसमें, ठीक है? इसमें जो बाहर का कंकाल होता है उसका मुँह एक ढक्कन से बंद रहता है, जिसे हम क्या कहते हैं? अपर कुरम। ये इसका शीर्ष है, ये इसका कुंडित कवच होता है, ठीक है? ये इसकी वृद्धि की रेखाएँ होती है, जो ग्रोथ करता है। नेक्स्ट एग्ज़ाम्पल आपका आता है ऑक्टोपस। ये समुद्री जंतु होता है। हिंदी में इसे क्या कहते हैं? अष्टबाहु कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी आठ भुजाएँ होती हैं। इसका शरीर कैसा होता है? कोमल होता है। इसमें आठ लचीली भुजाएँ होती है, जिनके भीतर की ओर चूषक की दो पंक्तियाँ होती है। चूषक की सहायता से चट्टानों से चिपकते हैं। इन्हीं भुजाओं के सहारे अपनी रक्षा करते हैं और शिकार पकड़ते हैं। इनके सिर पर क्या होता है? इनके सिर पर दो स्पष्ट नेत्र होते हैं। यह जहरीला होता है, परंतु सिर्फ़ नीले छल्लों वालों का विष किसी मनुष्य के लिए घातक होता है और यह मांसाहारी होते हैं। मतलब जिस ऑक्टोपस में नीले छल्ले पाए जाते हैं उसमें ही विष होता है, ओके, वरना औरों में विष नहीं होता। अब ये आपकी ऑक्टोपस की स्ट्रक्चर आ जाती है। देखिए, आप देखिए कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात एंड आठ, इसमें कितनी भुजाएँ? आठ भुजाएँ हैं, तो इसलिए इसको ऑक्टोपस कहते हैं। ये इसका सिर होता है, ये शरीर पूरा है, ये नेत्र होते हैं, ये भुजाएँ होती है, चूषक होते हैं जिसकी वजह से चिपकता है, ठीक है। तो आपका फाइलम मॉलस्क कंप्लीट हो जाता है। अब हम नेक्स्ट फाइलम देखते हैं जो आपका ऑर्थोपोडा, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ये जंतु जगत का सबसे बड़ा फाइलम है और ये पूछा जाता है, तो आप अच्छी तरह कर ले। अब ऑर्थोपोडा है फाइलम, इसका मीनिंग क्या होता है? ऑर्थो मतलब होता है जॉइंट एंड पोडा मतलब होता है पैर, उपांग। मतलब ऑर्थोपोडा शब्द का अर्थ है संयुक्त उपांग वाले, इसमें अच्छी तरह सारे अंग पाए जाते हैं, ठीक है। संयुक्त मतलब पूरे उपांग, पूरे अंग इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसके हम फीचर्स देखते हैं। यह जंतु जल, थल, वायु, भूमि, वृक्ष आदि सभी जगहों पर पाए जाते हैं, ओके। इनका शरीर कैसा होता है? त्रिस्तरीय, द्विपार्श्व सममित तथा विखंडी रूप से खंडित होता है। इनमें तंत्रिका तंत्र पूरा विकसित होता है और इनमें आहारनाल पूरी होती है। मुख के चारों ओर मुखांग होते हैं जो जंतु की आवश्यकता अनुसार छेदने, चूसने या चबाने के लिए अनुकूलित होते हैं। इनका शरीर सिर, वक्ष, उदर में बटा होता है। शरीर के प्रत्येक खंड पर एक जोड़ी उपांग पाए जाते हैं। सिर पर एक जोड़ी संयुक्त नेत्र होते हैं। इनमें श्वसन क्लोम या बुकलंग्स या वायु नालिकाओं द्वारा होता है। इनमें फर्टिलाइजेशन बाहरी और आंतरिक दोनों प्रकार के होते हैं। अब हम देखते हैं संघ ऑर्थोपोडा के कुछ जंतु के नाम, जैसे टिड्डा, बिच्छू, केकड़ा, झींगा, मक्खी, मच्छर, तितली, कान खजुआ, मधुमक्खी आदि बहुत सारे हैं। सब में क्या है, सब में हाथ पैर होते हैं, सब में आँखें होती है, संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं, पंख वगैरह सब होते हैं। तो जिनमें सारे फीचर्स हो संयुक्त उपांग वाले, उसे कहते हैं संघ ऑर्थोपोडा के जंतु। फर्स्ट हम देखते हैं बिच्छू, स्कॉर्पियन, ठीक है। इसका आप क्लासिफिकेशन लिखोगे। क्लासिफिकेशन के बाद लिखोगे ये काले या गहरे भूरे रंग का होता है, या जंगलों में पत्थर और लकड़ी या पुराने पेड़ों की ढीली छालों या खेतों में मिट्टी के ढेले आदि के नीचे रहता है। कभी कभी ये कच्चे घरों में भी पाया जाता है। इनका शरीर कैसा होता है? तीन भागों में बटा होता है। सिर की ओर अग्रभाग होता है, जिसका प्रोसोम कहते हो, ठीक है, या आप कहते हो शिरोवक्ष। बीच में क्या होता है? मध्यकाय मीसोसोम, इसे उधर कहते हो, और पीछे की ओर पश्चकाय मेटासोम या पूंछ, या पूंछ को कह सकते हो आप डंक वाला भाग जिससे डंक मारता है। शिरोवक्ष में छोटे पार्श्व नेत्र होते हैं और अधर तर पर चार जोड़ी चलनपाद होते हैं चलने के लिए, तथा सिर वक्ष के ऊपर की ओर एक जोड़ी पेडिपल होते हैं। मध्यकाय में खंडयुक्त उदर होता है। पश्चकाय में पूंछ जैसी संरचना में पांच लंबे बेलनाकार खंड होती है। अंतिम खंड एम्पुला में विष ग्रंथि होती है जो स्पाइन होता है, मतलब ये डंकनुमा होता है। यह एक लिंगी होता है। इसकी देह गुहा हीमोसील में हल्के नीले रंग का रुधिर होता है। अब आप देखते हैं बिच्छू के स्ट्रक्चर, ये इसके क्या है? पेडी पल्प है। ओके, अभी मैंने आपको बताया है ना, एक जोड़ी पेडी पल्प होते हैं। ये शिरोवक्ष होता है, ये चलने वाली टांगे होती है, आपको बीच का उधर हो गया, और ये आपका मेटास्टॉक होता है, ये एम्पुला होता है, ये स्पाइन होता है। ओके, मैंने आपको बताया है स्पाइन क्या है। स्पाइन में क्या होती है? इसकी विष ग्रंथियां होती हैं। तो आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेनी है। नेक्स्ट देखते हैं हम क्रैब, केकड़ा। आप क्या लिखोगे? क्लासिफिकेशन फिर बताओगे इसके बारे में होता क्या है। यह समुद्र, नदियों, गीली मिट्टी, ते, रेत या दलदल में पाया जाता है। शरीर सिर, वश और उदर में बटा होता है। उदर बहुत छोटा होता है, इससे स्थायी रूप से शिरोवश से ढका रहता है। सिर भाग में एक जोड़ी संयुक्त नेत्र, एक जोड़ी एंटीन्यूल्स तथा एक जोड़ी एंटीना होते हैं। नर में दो जोड़ी उदर उपांग मैथुन अंगों के रूप में तथा मादा में क्या होते हैं? चार जोड़ी ऊपर उपांग अंडों को साधने के लिए होते हैं। इनमें शोषण क्लोम द्वारा होता है। यह एक लिंगी होता है। केकड़ों को अनेक देशों में भोजन के रूप में खाया जाता है। आपको इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना है कि होता क्या है, इसमें क्या पाया जाता है। और कुछ आर्थ्रोपोडा के बारे में लिखना है कि झींगा भी जो आर्थ्रोपोडा में पाया जाता है, प्रॉन कहते हैं, एक जलवासी जंतु है जो खाने में इस्तेमाल किया जाता है झींगा। ओके, इस संघ का सबसे बड़ा जो वर्ग कौन सा होता है? कीट वर्ग होता है। तो आपको संघ आर्थ्रोपोडा के बारे में इतना लिख देना है, काफी है। अब देखते हैं नेक्स्ट फाइलम जो है आपका संघ इकाइनोडर्मेटा, फाइलम इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोज का मतलब क्या होता है? स्पाइनी मतलब कांटा, और डर्म मतलब स्किन, मतलब कंटी के त्वचा वाले जंतु जिनकी स्किन पर कांटे जैसी स्ट्रक्चर पाए जाते हैं उन्हें कहते हैं इकाइनोडर्मेटा। ओके, इस संघ में ऐसे जंतु पाए जाते हैं जिनका शरीर कंटिकाओं के आवरण से ढका रहता है, मतलब जिनके शरीर में कंटिकाएं पाई जाती है। अब इसके हम कुछ लक्षण देते हैं इकाइनोडर्मेटा के। इनका शरीर गोल, नाल व तीन स्तरीय खंडविहीन होता है, स्पष्ट सिर होता है, मस्तिष्क का इसमें अभाव होता है। इसका मुख्य विभेदक लक्षण जल संवहन तंत्र का उपस्थित होना है। उत्सर्जन कैसे होता है? जल संवहन तंत्र में उपस्थित अमीबोसाइट्स द्वारा। ओके, श्वसन के लिए विभिन्न अंगों में विभिन्न वर्ग में अलग अलग रचनाएं होती है, जैसे नालपाद होते हैं, हृदय तथा संवेदी अंग अनुपस्थित होते हैं, नहीं होते। इस संघ के जंतु एकलिंगी होते हैं, इनमें पुनरुद्भवन की पूर्ण क्षमता होती है। कैल्शियम कार्बोनेट का बना कंकाल होता है। निषेचन कैसे होता है? भारी होता है। अब देखते हैं प्रमुख जीव कौन कौन से पाए जाते हैं। स्टार फिश पाई जाती है, इसमें तारा मछली, हिंदी में सितारा मछली, तारा मछली कहते हैं। समुद्री अर्चिन, बिटल स्टार, होरोथूरिया, ये समुद्री खीरा इसके प्रमुख जंतु है। अब हम पढ़ते हैं तारा मछली के बारे में, जिसे हम क्या कहते हैं? सितारा, सितारा मछली या एस्टीरियस। ओके, सितारा मछली जो है समुद्र की पथरीली सतह पर रेंगती पाई जाती है। इनका शरीर चपटा होता है, इसमें पाँच भुजाएँ होती है, ठीक है, इसे हम कहते हैं स्टार फ़िश जिनके सिर पर चूषक होते हैं जो चलने में सहायता करते हैं। पूरा शरीर पर कंटिकाएँ होती हैं, इनमें जल परिवहन तंत्र सुविकसित होता है और नर और मादा जननांग अलग अलग जंतुओं में होते हैं। कुछ जंगों पर सितारा मछली भोजन के रूप में भी यूज़ होती है। इनका कंकाल शुष्क पाउडर के रूप में, कैल्शियम युक्त उर्वरक के रूप में काम आता है। ओके, अभी क्या है आपके स्टार फ़िश की स्ट्रक्चर। इसमें देखिए क्या है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच भुजाएँ पाई जाती है और स्टार की तरह होती है, तो इसलिए हम कहते हैं स्टार फ़िश। ये क्या है इसका केंद्रीय बीच का मंडलक। ओके, ये आपकी भुजाएँ होती है, इसमें कांटे लगे होते हैं, गुदा होता है एंड गुदा द्वारा होता है। ये क्या होता है, नालिका पास जिससे ये रेंगता है। तो आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेनी है। अब नेक्स्ट जो आपका फाइलम आता है वो आता है आपका कॉर्डेटा हेमिकॉर्डेटा। ओके, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। इस वीडियो में बस हम इतना ही फिनिश करते हैं। मैं आपको स्टार्टिंग से दिखा रही हूँ, आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है और अपने नोट्स प्रिपेयर कर लेने हैं। तो आज हमने वीडियो में स्टार्ट किया था मॉलस्का फाइलम से, तो आपको वीडियो को पॉज करके अपने नोट्स अच्छे से प्रिपेयर कर लेने हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आगे का बताऊंगी। ओके, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करो, ज़्यादा अच्छी लगती है तो शेयर करो और चैनल सब्सक्राइब एंड कमेंट्स। कुछ समझ नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो।